नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस वीडियो में। आज मैं आपको बताऊंगा बिहार कांस्टेबल पुलिस भर्ती 2019-20 किसी का नहीं होगा सिलेक्शन, बड़ा बदलाव, क्या बड़ा बदलाव है, कितनी वैकेंसी थी, पूरी डिटेल वाइज मैं आपको बताऊंगा। तो अंत तक वीडियो ज़रूर देखें तो आपको पूरा पूरा डिटेल समझ में आ जाएगी, नहीं तो कुछ नहीं समझ में आएगा। बहुत ज़्यादा कंपटीशन है, पूरा वीडियो ज़रूर देखें। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो ये रहा ऑफिशियल नोटिफिकेशन। ऑफिशियल नोटिफिकेशन क्या क्या डिटेल देखिए, मैं पूरा पढ़कर आपको सुनाऊंगा। Bihar police में निकली कांस्टेबल की नौकरी पाने के तगड़ी तैयारी करनी होगी। आवेदकों की भर भरमार के चलते सिलेक्शन होना कठिन होगा। ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी पदों के लिए तेरह लाख से ज़्यादा आवेदन आए हैं। ऐसे में जाहिर है कि कंपटीशन तगड़ा होगा, यानी एक पद पर 110 लोगों की दावेदारी है। अभी आवेदकों की स्क्रूटनी का काम चल रहा है। गलत होने पर आवेदन रद्द किए जाएंगे, पर इसकी संख्या बहुत कम रहने की उम्मीद नहीं है। केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती ने अक्टूबर माह में बारहवीं पास युवाओं से Bihar police, बिहार सैन्य पुलिस, विशेषीकृत इंडिया रिजर्व वाहिनी, रिजर्व वाहिनी, बिहार राज्य बिहार राज्य औद्योगिक सुरक्षा वाहिनी में खाली पड़े सिपाही के पदों को भरने के लिए आवेदन आमंत्रित किए थे। चार नवंबर आवेदन की अंतिम तिथि थी। जनवरी में होगी लिखित परीक्षा। बिहार में सिपाही व समकक्ष पदों पर बहाली केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती के जरिए होती है। चयन परिषद ने अक्टूबर में ग्यारह हज़ार आठ सौ पदों पर विज्ञापन जारी किया था। ऑनलाइन आवेदन की आखिरी तिथि चार नवंबर थी। जानकारी के मुताबिक सिपाही के तेरह लाख दो हज़ार से ज़्यादा आवेदन आए हैं। आवेदन जमा करान करने की आखिरी तारीख समाप्त होने के बाद चयन परिषद ने लिखित परीक्षा की तैयारी शुरू कर दी है। जिलों में बारह और उन्नीस जनवरी को सेंटर उपलब्ध कराने के लिए पत्र लिखा गया है। इन्हीं दो तारीखों पर लिखित परीक्षा संभावित है। जल्द ही सेंटर उपलब्ध हुए तो आधिकारिक तौर पर इसकी घोषणा जल्द कर दी जाएगी। शारीरिक परीक्षा के लिए पाँच गुना होगा चयन। सिपाही बनने के लिए इंटर या समकक्ष पास होना जरूरी है। इसी आधार पर लिखित परीक्षा भी ली जाएगी। लिखित परीक्षा में कुल सौ प्रश्न होंगे। लिखित परीक्षा के आधार पर शारीरिक परीक्षा के लिए अभ्यर्थियों का चयन किया जाएगा। पद के मुकाबले पाँच गुना अभ्यर्थियों का चयन शारीरिक परीक्षा के लिए होगा।
सिपाही के पद के लिए अंतिम रूप से चयन का आधार शारीरिक परीक्षा के तीन स्पर्धाओं में प्राप्त कुल अंक होंगे। शारीरिक दक्षता परीक्षा के तहत अभ्यर्थियों को दौड़, ऊंची कूद और गोला फेंक में भाग लेना होगा। मतलब जो भी आपको जहाँ से बाहर निकला जाएगा, जो महत्वपूर्ण है तो एक तो है दौड़ है, दूसरी ऊंची कूद है और तीसरा गोला फेंक। ये चीज़ आपको पास करना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो आप पास नहीं होगे। तो दोस्तों, एक पद के लिए 110 का कंपटीशन है, तो आप भी समझ सकते हो कितना कठिन कार्य है। ऐसे में आपने कितनी तैयारी की ये आपके ऊपर निर्भर करता है। बहुत अच्छा है दोस्तों, आपने अच्छी तैयारी की है तो पास हो जाओगे, नहीं तो फिर कुछ नहीं है। वीडियो कैसा लगा और ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए हमें लाइक, शेयर एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।